नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। बात करेंगे आज हम S C S T act. S C S C act पे केंद्र सरकार की आज एक महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है। ये बैठक S C S T act में संशोधन को लेके हो सकती है। सरकार S C S T act को लेके कोई बड़ा फैसला ले सकती है। इस मीटिंग में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद S C S C act में जो तुरंत गिरफ्तारी होती थी वो रोक दी गई थी, जिसके बाद सरकार ने कहा कि हम दलितों के हित की बात करेंगे और सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाली, इस पे पुनर्विचार किया जाए। हालांकि वो याचिका अभी सुप्रीम कोर्ट का फैसला दोबारा नहीं आया है, याचिका पे सुनवाई नहीं हुई है, लेकिन उससे पहले केंद्र सरकार ने एक महत्वपूर्ण बैठक बुलाई है S C S T act में संशोधन करने के लिए। यहाँ पार्टी के जो सहयोगी दल रामविलास पासवान का दल है, उन्होंने लगातार वो केंद्र सरकार पे प्रेशर बना रहे हैं। केंद्र सरकार के कह रहे हैं कि S C S T act में जो है बदलाव किया जाए, संशोधन किया जाए और सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उस पर अध्यादेश लाया जाए। आपको बता दें कि 2019 की तैयारी में बीजेपी लगी हुई है और अभी दो तीन राज्यों में चुनाव भी हैं और ऐसे में बिना दलित वोट बैंक के सहारे बीजेपी की नैया पार होती हुई नहीं दिख रही है, क्योंकि विरोधी दल सब एक साथ एक मंच पे खड़े हैं। अब बीजेपी को अगर 2019 की नैया पार लगानी है तो दलित वोट को साधना है और दलित वोट को साधने के लिए बीजेपी कोशिश करेगी कि S C S T act में बदलाव वो जल्दी से जल्दी लाए और दलितों के हित में लाए, ऐसी कोशिश करेगी बीजेपी इसमें। लेकिन अभी जो वर्तमान का ताना बाना है, अगर उस उस पर हम नज़र डालें तो बीजेपी के लिए S C S T act में संशोधन न करना कितना मुश्किल हो जाता है, दलित वोट बैंक के बिना जीतना कितना मुश्किल हो जाता है, इसका एक सिंपल सा उदाहरण है कैराना का उपचुनाव। कैराना के उपचुनाव में बीजेपी की जो हालत हुई वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को दर्शाता है कि 2019 में बीजेपी अगर दलित वोट बैंक को नहीं साधती है तो उसके लिए 19 की नैया जो है वो पार लगाना मुश्किल हो जाता है। पिछले सत्र की बात करें तो पिछले सत्र में अभी अध्यादेश डाला था तो कानून संशोधन की कोई बात नहीं थी। अगला सत्र संसद का शुरू होने वाला है और सरकार चाहेगी ऐसे में कि S C S T act को लेके वो एक बिल लाए और अमेंडमेंट लाए और उसको पास कराने की कोशिश करे ताकि 2019 की जो राह है बीजेपी की वो थोड़ी आसान हो जाए इन सब चीज़ों से। ये तो अगले सत्र की बात होगी कि सत्र शुरू होगा, सरकार क्या करेगी, इस चीज़ पे फैसला लेने के लिए आज S C S T act को लेके बड़ी बैठक होने वाली है केंद्र सरकार की। हमारी लगातार इस बैठक पे नज़र रहेगी और क्या अपडेट्स आते हैं इसमें हम आपको समय दर समय पहुंचाते रहेंगे। हमारा video अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।